Hello dear students, you are welcome to my YouTube channel Rashid Anjum sir junior foundation. आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं एक्सरसाइज 2.2 के इंट्रोडक्शन को, और इसमें बेसिकली हम लोग सीखने वाले हैं कि मल्टीप्लिकेशन किसी भी fraction का कैसे किया जाएगा। अच्छा, मल्टीप्लिकेशन का साइन तुम्हें पता है, एग्जैक्टली मल्टीप्लिकेशन का साइन ऐसा होता है जो क्रॉस होता है, और देखो यहाँ एडिशन और मल्टीप्लिकेशन के साइन में फर्क होता है जो तुम्हें पहले से पता है। देखो दोनों में क्या फर्क है। तो हम लोग यहाँ पे मल्टीप्लिकेशन सीख लेते हैं। एक्चुअली मल्टीप्लिकेशन किसी भी fraction को करने के लिए कुछ चीजों को जानना है, वो हम तुमको सिखा देंगे, then तुम अच्छे से मल्टीप्लाई किसी भी fraction का fraction से कर लोगे। जैसे देखो कहीं पर तुम्हें ऐसे दिया हुआ हो, कोई एक fraction मैं ले लेता हूं ए बाई बी, ठीक है, और दूसरा मैं fraction ले लेता हूं सी बाई डी, और इस दोनों को मुझे मल्टीप्लाई करना है तो मल्टीप्लाई का मैं साइन दे देता हूं। तो तुम्हें क्या करना है ना, इन दोनों fraction के साथ न्यूमरेटर ऊपर वाले जो होंगे नंबर्स लिखे हुए वो न्यूमरेटर होंगे, और नीचे वाले जो नंबर्स लिखे होंगे उसको डिनोमिनेटर बोलेंगे। तो हमें यहाँ पे न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर देना है। It means के ए को सी से मल्टीप्लाई कर देना है और डिवाइड में डिनोमिनेटर को डिनोमिनेटर से मल्टीप्लाई कर लेना है। कहने का मतलब कि बी को डी से मल्टीप्लाई कर लेना है। तो एग्जैक्टली ये हो गया बेटा तुम्हारा पूरा का पूरा मल्टीप्लीकेशन का कॉन्सेप्ट। अगर इतनी सी छोटी सी बात आती है then तुम किसी भी fraction को fraction से मल्टीप्लाई कर सकते हो, fraction को होल नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो, fraction को नेचुरल नंबर से मल्टीप्लाई कर सकते हो। तो चलो हम लोग कुछ एग्जाम्पल ले लेते हैं और उस पर डिस्कस करते हैं। सपोज that कि मेरे पास एक एग्जाम्पल में इस तरीके से लिखा हुआ है कि फाइव बाई एट को मल्टीप्लाई करना है बेटा थ्री बाई फोर से मल्टीप्लाई करना है, ठीक है। देखना कितना आसान होता है मल्टीप्लीकेशन। तो तुम्हें क्या करना है, फाइव और थ्री को न्यूमरेटर में लिखा हुआ है तो मल्टीप्लाई कर लेंगे, ठीक है। तो मल्टीप्लाई हम एग्जैक्टली ऐसे करेंगे कि फाइव इंटू थ्री लिख डालेंगे, ठीक है। उसके बाद नीचे एट और फोर डिनोमिनेटर में तो एट फोर को मल्टीप्लाई कर डालेंगे तो एट इंटू फोर लिखा जाएगा। तो अब तुम्हें फाइव और थ्री को मल्टीप्लाई करने पे कितना मिलता है, फिफ्टीन, तो फिफ्टीन न्यूमरेटर में हो जाएगा और एट फोर ज़ा थर्टी टू, तो एग्जैक्टली थर्टी टू नीचे हो जाएगा। ये लो बेटा आंसर आ गया। तो है ना मल्टीप्लाई बहुत आसान। अरे बहुत आसान है, तुम ऐसे ही सारे के सारे मल्टीप्लीकेशन को तुम कर लोगे, ज्यादा टेंशन नहीं होगा। देखो जैसे क्वेश्चन मैं एक और दे देता हूँ और उस क्वेश्चन को तुम्हें सॉल्व करना है। ये जो सेकंड क्वेश्चन है वो है नाइनटीन बाई सिक्सटीन और इनटू में एट बाई फिफ्टीन ले लेते हैं, ठीक है। अब तुम्हें इन दोनों को मल्टीप्लाई करना है, तो मल्टीप्लाई करने के लिए तुम्हें पता है कि न्यूमरेटर को न्यूमरेटर से मल्टीप्लाई कर लेना चाहिए। तो 19 को बेटा 8 से मल्टीप्लाई कर लो और डिवाइड में 16 को किससे मल्टीप्लाई कर लो बेटा, 15 से मल्टीप्लाई कर लो। अच्छा देखो, अब अगर कहीं पे कोई भी नंबर न्यूमरेटर वाला डिनोमिनेटर से अगर कटने वाला होगा देन उसको कटा लेना, दैट मीन्स कि डिवाइड देने वाला होगा तो डिवाइड दे लेना। जैसे यहाँ पे देखो मैं तुम्हें बता रहा हूँ, ये एट वन ज़ा एट और एट टू ज़ा सिक्सटीन, एग्जैक्टली ये एट और सिक्सटीन आपस में डिविजिबल था, मैंने डिवाइड दे लिया। अच्छा ये नाइनटीन और फिफ्टीन भी एग्जैक्टली यहाँ पे कटेगा क्या बेटा? अच्छा नाइनटीन और फिफ्टीन नहीं कट रहे तो देन देखो हम थोड़ा सा क्वेश्चन को चेंज कर लेते हैं, तो क्वेश्चन को चेंज कर लेते हैं। अच्छा छोड़ो रहने दो, बस नहीं कट रहा है तो देन हम छोड़ देते हैं, यहीं पे रहने देते हैं। अब यहाँ पे आपको ये देखना है कि अब तो कोई किसी से नहीं कटने वाला, तो ऊपर क्या बच गया मेरा नाइनटीन बच गया और वन बचा, तो नाइनटीन वन को मल्टीप्लाई कर लो, तो नाइनटीन और वन को मल्टीप्लाई करोगे तो नाइनटीन इंटू वन हो जाएगा। और डिनोमिनेटर में क्या लिखोगे, डिनोमिनेटर में बेटा यहाँ पे टू है और यहाँ पे फिफ्टीन है, तो फिफ्टीन टू को मल्टीप्लाई कर कर करके लिख डालो नीचे में, ठीक है। तो जैसे ही तुम फिफ्टीन और टू को मल्टीप्लाई कर कर करके डिनोमिनेटर में लिख डालोगे देन इस तरीके से हो जाएगा टू इंटू फिफ्टीन। तो अब इसको सॉल्व कर लो, तो नाइनटीन वन ज़ा नाइनटीन और फिफ्टीन टू ज़ा थर्टी, तो एग्जैक्टली इसका आंसर कितना आएगा बेटा, तो नाइनटीन बाई थर्टी आ जाएगा। क्लियर हो गया। तो चलो और भी क्वेश्चन ले लेते हैं, एक दो क्वेश्चन और लेते हैं। हमने एक क्वेश्चन इस तरीके से ले लिया कि फोर को तुम्हें मल्टीप्लाई करना है और किससे मल्टीप्लाई करना है, तो फाइव बाई थ्री से मल्टीप्लाई करना है। अब तो तुम कहोगे कि सर यहाँ पे फोर के नीचे डिनोमिनेटर तो है ही नहीं, तो बेटा अगर किसी भी होल नंबर किसी भी नेचुरल नंबर के नीचे डिनोमिनेटर नहीं होता है देन हम उसको वन मानते हैं, यानी कि वन उसका डिनोमिनेटर होता है, यानी फोर को फोर बाई वन लिख सकते हैं। तो अब देखो इसको मल्टीप्लाई करना बहुत आसान हो गया। तुम कैसे कर लोगे, फोर को फाइव से मल्टीप्लाई कर लोगे और यहाँ वन को थ्री से मल्टीप्लाई कर लोगे, तो वन को थ्री से मल्टीप्लाई करो या ना करो बात तो सेम होता है। अच्छा कटने वाला भी है क्या कोई? नहीं, फाइव से ना ही वन कटेगा ना थ्री कटेगा, फोर से ना थ्री कटेगा ना वन कटेगा। इसका मतलब ये हो गया कि फाइव फोर ज़ा ट्वेंटी न्यूमरेटर में हो जाएगा और थ्री वन ज़ा थ्री डिनोमिनेटर में होगा, यानी कि ट्वेंटी बाई थ्री एग्जैक्टली। तो ये बात क्लियर हो गया। तो इसी तरीके से मल्टीप्लीकेशन को हम सॉल्व कर लेते हैं और मल्टीप्लाई करना हमें आ जाता है, लेकिन इसकी जो कुछ बेसिक्स है उस बेसिक को आपको सीखना पड़ेगा बेटा। तो वो बेसिक को सीखने के लिए हम किसी एक दो एग्जाम्पल को लेंगे और आपको ये बेसिक्स को सिखा डालेंगे। देखो ये बेसिक होता क्या है। सपोज दैट कहीं पे टू इंटू वन बाई फोर लिखा हुआ है, इसका मतलब तुम क्या समझते हो कि टू को वन बाई फोर से मल्टीप्लाई करना है और फाइनल रिजल्ट तुम क्या ला करके दे दोगे बेटा, तो यहाँ पे फाइनल रिजल्ट क्या ला करके दोगे, तो टू वन द टू और बाई फोर कर लोगे, टू बाई फोर हो जाएगा। लेकिन इसके बेसिक्स को मुझे समझना है तो ऐसे समझ सकते हैं, टू इंटू वन बाई फोर, इसका मतलब ये हो गया कि वन बाई फोर को हमें दो बार ऐड करना है। वन बाई फोर को कितने बार ऐड करना है बेटा, दो बार ऐड करना है। सपोज that कि थ्री इंटू फोर लिखा हुआ है, इसका मतलब क्या हो गया कि हमें थ्री बार मल्टीप्लाई करना है, ऐड करना है फोर को। देखो यहाँ four plus four plus four, देखो बेटा तीन बार ऐड करोगे तो कितना आ जाएगा, ट्वेल्व आ जाएगा, और थ्री फोर द ट्वेल्व। यानी कि मल्टीप्लीकेशन का मतलब होता है रिपीटेड एडिशन, बार बार उसको हम ऐड कर रहे हैं, देन हमें वो मल्टीप्लाई के फॉर्म में लिख सकते हैं और वो रिजल्ट हमें मिल जाता है मल्टीप्लाई के फॉर्म में। ठीक उसी तरीके से अगर two into one by four लिखा हुआ है, इसका मतलब वन बाई फोर को दो बार रिपीट कर करके ऐड कर दो, तो वही काम हमने यहाँ पे किया है। तो चलो अब अगर आपने इतना सारा काम कर लिया, देन अब हम इसको आपको ग्राफिकली बताते हैं एक वेन डायग्राम बना करके कि कैसे हम लोग टू इंटू वन बाई फोर को अच्छे से समझ सकते हैं। सपोज दैट कि हमने यहाँ पे एक सर्कल ले लिया बेटा, और इस सर्कल को फोर पार्ट में मैंने डिवाइड किया, तो फोर पार्ट में मैंने डिवाइड किया, लेकिन इस एक पार्ट को मैंने शेड कर दिया। देन तुम इसको क्या कहोगे, सर ये तो टोटल का टोटल फोर पार्ट में हमने डिवाइड किया था और फोर में हम एक को शेड किए हैं, इसीलिए ये वन बाई फोर कहलाएगा। एग्जैक्टली वन बाई फोर समझ में आ गया। अच्छा सुनो, एक और मैं वन बाई फोर ले लेता हूं, तो हमने उतनी ही बड़ी सर्कल ली और उसको मैंने इक्वल इक्वल फोर पार्ट में मैंने कट कर दिया और एक पार्ट को मैंने शेड कर दिया। तो अब एक पार्ट को मैंने शेड किया, इसका मतलब कि ये भी वन बाई फोर है। अच्छा सुनो, अब हम क्या करते हैं ना कि इस दोनों वन बाई फोर को ऐड कर देते हैं बेटा। तो ऐड करेंगे तो फाइनल रिजल्ट क्या होगा, तो उतनी ही बड़ी सर्कल आएगी जिसमें फोर पार्ट में से अब टू पार्ट शेडेड होगा। जैसे कि ये पहला वाला पार्ट है, इधर शेड कर दो, दोनों को ऐड कर रहे हैं, और इधर वाले पार्ट को भी शेड कर दो। एग्जैक्टली देखो बेटा ऐसा हो गया। इसका मतलब क्या हो गया कि सर ये वन बाई फोर और वन बाई फोर ये तो एग्जैक्टली टू बाई फोर आ जाएगा। तो यहाँ पे आपने क्या कर लिया, टू बाई फोर कर लिया। इसका मतलब क्या हुआ, यहाँ पे समझो टू बाई फोर करने से पहले समझो आपने क्या किया, वन बाई फोर को दो बार यहाँ पे वन, वन बाई फोर है बेटा, two into one by four आपने कर लिया, तो एग्जैक्टली क्या आ गया, तो टू वन ज़ा टू और बाई में फोर आ गया। टू बाई फोर बोले तो टू वन ज़ा टू और टू टू ज़ा फोर, यानी कि one by two. One by two कहने का मतलब हाफ, आधा। देखो तो बेटा इस पूरे सर्कल का आधा पार्ट शेड है कि नहीं है, एग्जैक्टली शेड है। इसका मतलब आपने ये समझ लिया कि one by four, one by four दो, दो बार ऐड करेंगे, देन फाइनल रिजल्ट जो आएगा पिक्टोरियल फॉर्म में वो एग्जैक्टली ऐसा आएगा, और ये क्या हो जाएगा, तो two into one by four यानी कि वन बाई टू आ जाएगा। अच्छा ठीक है, अगर तुमने इतना समझ लिया है देन हम तुमको एक देते हैं और तुम मुझे बताओ, इसको पिक्टोरियल फॉर्म में मैं देता हूं और तुमको बताना है वहां पे fraction लिख कर करके और ऐड और मल्टीप्लाई करके। सपोज दैट इस स्क्वायर को हमने एक पार्ट यहाँ पे शेड कर दिया, एक उतनी ही बड़ी मैंने स्क्वायर और बनाया और उसको भी मैंने फोर पार्ट किया और इधर से ये वाले पार्ट को मैंने शेड कर दिया और एक और मैंने बना लिया उतनी ही बड़ी स्क्वायर और इसमें भी मैंने फोर पार्ट किया और इस वाले पार्ट को हमने शेड कर लिया और फाइनल रिजल्ट मुझे ऐसा मिल रहा है, उतनी ही बड़ी स्क्वायर आ रही है, बट उसमें फोर पार्ट में से अब यहाँ पे तीन पार्ट शेड हो चुका है, एक पार्ट ये, दूसरा पार्ट ये और तीसरा पार्ट ये। देन अब तुम्हें बताना है यहाँ पे लिख करके Fraction के कौन-कौन से Fraction का वैल्यू क्या है और ऐड करने पे क्या आएगा। तो तुम कहोगे सर यहाँ पे वन टू थ्री फोर बॉक्सेस हैं, फोर बॉक्सेस में वन बॉक्स को यहाँ पर शेड किया गया है, इसका मतलब कि सर ये वन बाई फोर है, ये भी वन बाई फोर है और ये भी मेरा वन बाई फोर है। और जब तीनों को हम ऐड करेंगे देन हमें क्या करना पड़ेगा, थ्री इंटू वन बाई फोर करना पड़ेगा। इट मीन्स क्या हो गया, थ्री वन ज़ा थ्री और बाई में फोर होगा, तो एग्जैक्टली सर ये जो है वैल्यू वो हमारा थ्री बाई फोर होगा। तो तुम्हें समझ में आ गया बेटा कि थ्री को हमने वन बाई फोर से मल्टीप्लाई कर लिया। देखो ना ये एग्जैक्टली थ्री बाई फोर नहीं है क्या बेटा, फोर में तीन पार्ट शेडेड है तो थ्री बाई फोर हो गया ना ये, तो एग्जैक्टली तुमने समझ लिया। तो आप क्या करेंगे, जब नोट्स तैयार करेंगे तो उस नोट्स में भी आपको इन सारी चीजों को लिख डालना है, ठीक है। अब हम चलते हैं कुछ प्रैक्टिस पे, और मैं प्रैक्टिस करने के लिए देता हूं और तुम उसको क्या करो कि फटाफट से सॉल्व कर करके बताओ मेरे को आंसर, ठीक है। अब इसमें क्वेश्चन नंबर वन ले लेता हूं और तुम्हें सॉल्व करना है five into two integer three by seven. Exactly अब यहाँ पे Mixed Fraction हो गया, और इस Mixed Fraction को आप कैसे सॉल्व करोगे, तो Mixed Fraction को सॉल्व करने का जल्दी से तुम सॉल्व करो, वीडियो पॉज करके, फिर मैं सॉल्व करता हूँ, फिर अपने आंसर को यहाँ पर मिलाना, मैच कराना। देखो यहाँ पे हमें क्या करना है ना कि अपन यहाँ पे फाइव ले लेंगे और इनटू में देखो Mixed Fraction को Improper Fraction में बदलना आता है ना, पहले सेवन को टू से मल्टीप्लाई करो कितना हो जाएगा फोर्टीन, अब फोर्टीन में थ्री ऐड करो कितना हो जाएगा सेवनटीन, तो उस सेवनटीन को हम लोग न्यूमरेटर में लिख लेंगे और डिनोमिनेटर में सेवन रहने देंगे, ठीक है। अब तो इसको मल्टीप्लाई करना बहुत आसान है, फाइव को बेटा सेवनटीन से मल्टीप्लाई कर लो और नीचे में सेवन को यहाँ पे कुछ नहीं है वन है तो वन से मल्टीप्लाई करोगे तो सेवन ही रह जाएगा, देन सेवन रहने दो। अब देखो क्या होगा, सेवनटीन फाइव जा एटी फाइव बाई सेवन, ये एग्जैक्टली तुम्हारा क्या आ गया, आंसर आ गया। तो चलो आपको अगर मिक्स्ड में भी दिया जाए देन सॉल्व कर लोगे। चलो एक और मिक्स्ड में मैं तुम्हें क्वेश्चन देता हूं, उसको सॉल्व करके दिखाओ, देखते हैं तुमसे हो पाता है या नहीं हो पाता। अरे बड़ा आसान है, कर लोगे कर लोगे कर लोगे, टेंशन ना लो। चलो इसको फटाफट से सॉल्व करो, सॉल्व करो जल्दी से। देखो यहाँ पे क्या करेंगे कि नाइन वन ज़ा नाइन और फोर ऐड करेंगे तो यहाँ पे थर्टीन होगा, यानी कि थर्टीन बाई नाइन, और इंटू में क्या कर लेंगे बेटा सिक्स कर लेंगे। अगर कटने वाला है तो कटा लेंगे। यहाँ पे थ्री टू ज़ा सिक्स और थ्री थ्री ज़ा नाइन, इसका मतलब क्या हो गया कि न्यूमरेटर में three into two, thirteen into two बचा, तो थर्टीन इंटू टू करेंगे और डिनोमिनेटर में क्या बचा बेटा, तो डिनोमिनेटर में थ्री बचा और यहाँ पे वन है तो वन मल्टीप्लाई करो या ना करो बात तो सेम है। तो एग्जैक्टली कितना हो गया, तो ट्वेंटी सिक्स बाई थ्री हो गया। तो ये होगा हमारा आंसर। क्लियर हो गया इस वाले क्वेश्चन का। अब इतना कुछ जब सीख लिए देन आप क्या करो ना कि एक और चीज सीख लो, ऑफ का मीनिंग सीख लो। ऑफ तो हम नोट देकर करके दे लेते हैं, यहाँ पे लिखते हैं नोट, तुम भी अपने कॉपी में नोट लिख लेना।
अब यहाँ पे देखो ऑफ का मीनिंग क्या होता है, ओ एफ, कहीं पे आपके क्वेश्चन में ऑफ लिखा होगा तो ऑफ का मीनिंग होता है मल्टीप्लीकेशन, ये बात को ध्यान में रखना और ऑलवेज याद रखना कि ऑफ का मीनिंग मैथमेटिक्स में मल्टीप्लीकेशन होता है, ये नहीं कि इंग्लिश में कह दोगे मल्टीप्लीकेशन, नहीं, ऑफ का मीनिंग मैथमेटिक्स में तो मल्टीप्लाई करना होता है, और मल्टीप्लाई कहने का मतलब कि बेटा ये प्रोडक्ट निकालना है, ठीक है। तो अब मल्टीप्लीकेशन को हम लोग देखते हैं ऑफ वाले क्वेश्चन में, लेकिन कुछ बेसिक को समझ लो। सपोज that के ए बाई बी कहीं पर दिया हुआ है और ऑफ लिखा हुआ है और इनटू में बेटा कहीं पर लिखा हुआ है सी, ठीक है। अब तुम इसको कैसे सॉल्व करोगे, तो एग्जैक्टली ए बाई बी के जगह पे ए बाई बी लिखना और ऑफ की जगह पे इनटू लिखना और सी के जगह पे सी लिख डालना। तो एग्जैक्टली इसको सॉल्व करने पे बेटा कितना आ जाएगा, तो A into C divided by B आएगा। क्या आएगा, ए इंटू सी और डिवाइडेड बाई बी आएगा। तो ये बात क्लियर हो गया कि हम लोग कैसे ऑफ अगर दिया हुआ होगा देन हम लोग मल्टीप्लाई कर लेंगे, कैसे करना है ये बातें यहाँ से समझ में आ चुका है। सपोज दैट के हमने दे दिया A by B of C by D, then अब तुम क्या करोगे, तो तुमको क्या करना है कि ए बाई बी ऑफ के जगह पे मल्टीप्लाई का साइन लगाना है और सी बाई डी के जगह पे सी बाई डी लिखना है। तो फाइनली तुम यहाँ पे चले आओगे कि ए इंटू सी कर लोगे और डिवाइड में क्या कर लोगे, बी इंटू डी कर लोगे, ठीक है, क्लियर है। तो यहाँ पे आपने दोनों तरीका जो आपको था वो मैंने बता दिया है। अब इसी पे बेस्ड हम कुछ क्वेश्चन कराते हैं, आप उस क्वेश्चन को करो देन समझ में आ जाएगा। सपोज दैट के एक क्वेश्चन हमने ले लिया और वो मैंने कहा कि वन बाई टू ऑफ सिक्सटीन, बेटा सिक्सटीन का वन बाई टू निकालना है, ठीक है। तो अब यहाँ पे आपको कैसे सॉल्व करना चाहिए, तो एग्जैक्टली वन बाई टू के जगह वन बाई टू लिखो, ऑफ के जगह मल्टीप्लाई लिखो और सिक्सटीन के जगह सिक्सटीन लिख डालो। अच्छा देखो यहाँ पे वन से सिक्सटीन में मल्टीप्लाई करेंगे तो यहाँ पे सिक्सटीन हो जाएगा, अब बाई में टू रहेगा क्योंकि यहाँ पे वन है ना, टू में वन से मल्टीप्लाई करोगे तो। अब यहाँ टू से कटने वाला है तो टू एट जा सिक्सटीन, इसका मतलब क्या आ गया बेटा एट बाई वन आ गया, टू वन जा टू और टू एट जा सिक्सटीन, तो एट बाई वन को तो एट लिख सकते हो ना, तो एग्जैक्टली यहाँ पे तुम्हारा आंसर होगा एट, ठीक है। और क्वेश्चन, एक क्वेश्चन और ले लेते हैं, चलो एक क्वेश्चन और इधर ले लेते हैं। अब वो क्वेश्चन जो है वो इस तरीके से है कि two by five of twenty five, हमें ट्वेंटी फाइव का टू बाई फाइव निकालना है। इसका मतलब ये हुआ कि टू बाई फाइव को ऑफ की जगह पे मल्टीप्लाई कर लो और ट्वेंटी फाइव लिख डालो। देखो बेटा फाइव से, अब यहाँ पे क्या करना है, टू को ट्वेंटी फाइव से मल्टीप्लाई कर लेना है और डिवाइड में क्या करना है, फाइव लिखना है। फाइव से ये कटने वाला है, फाइव फाइव ज़ा ट्वेंटी फाइव, इट मीन्स है कि आपको क्या लिखना पड़ेगा, टू इंटू फाइव लिखना पड़ेगा। इसका मतलब कि टेन इसका रिजल्ट आ गया, ठीक है। अच्छा तुम चाहो तो ये स्टेप ना लिख करके तुम यहाँ पे भी फाइव फाइव ज़ा कटा सकते थे और फाइनली फाइव टू ज़ा टेन लिख सकते थे, ऐसा लिखा जा सकता है, लेकिन ये स्टेप कर लो, अभी तुम बेसिक सीख रहे हो, देन तुम्हें ये सारी स्टेप्स करना आना चाहिए। तो ये बेटा पूरा का पूरा आपका इंट्रोडक्शन था एक्सरसाइज, कौन सी एक्सरसाइज, तो एक्सरसाइज 2.2 का। अब तुम ये एक्सरसाइज को बनाना, तुम्हारे लगभग सभी क्वेश्चंस बन जाएंगे, और अगर ना बना देन हम तो Next Lecture में इसका सॉल्यूशन लेकर के आ ही रहे हैं। तो आप बने रहिए मेरे साथ, जुड़े रहिए। अगर आप नए स्टूडेंट हैं या फिर अभी तक आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है then please subscribe my channel, ठीक है, और अपने फ्रेंड के साथ भी शेयर कर दो, और लाइक और कमेंट तो पक्का से करना ही करना, ठीक है। फिर मिलते हैं Next Lecture में। Okay bye, good night.